यूपी के फरुकाबाद में सपानेता का एक नया कारनामा सामने आया है मामला फतेगर छेतर के गाउं याकूद गंज का है जहां पहले सपानेता अफजाल ने एक नावालिक लड़की को अपने प्रेम जाल में फसाया और उसके बाद उससे शादी की शादी के बाद लड़की नेता पर शारीरिक उतपीडन का आरोप लगाया है लड़की का कहना है कि अफजाल ने उसका उतपीडन किया और फिर उसे छोड़ दिया वहीं लड़की लगातार उससे तलाग की मांग कर रही है लेकिन सपानेता ना उसको तलाग दे रहा है और ना ही उसे अपने घर पर रख रहा है कासगंज की सोरो कोतवाली पुलिस और इंटेलिजेंस विंग टीम को छापे मारी के दौरान बड़ी सफलता हाथ लगी है पुलिस ने मुख्विर की सूजना पर भारी मात्रा में नशीले पदार्थ का जखीरा बरामत किया है साथी तमंचा, कार्तूस और हजारों की नगदी भी बरामत की है और दो नशीले पदार्थ के तसकरों को हिराशत में लिया है दौना तसकरों की पेंचान गोपाल, दोपे और निजामुद्दीन के रूप में होई है पुलिस ने इन से करीब 6.5 किलो गांजा, करीब 1.5 किलो डाइजपाम, 1.84 कार्तू समेद नगदी बरामत की है फिलाल पुलिस ने तसकरों को जेल भेज दिया है जालोन के कोच में मदपिदेश के एक टीवी न्यूस चैनल के पत्रकार की हत्या कर दी गई जिसके बाद पत्रकारों ने राष्टपती को संबोदेत एक ग्यापन उपजिलादकारी सुरेश कुमार सौनी को सौपा वहीं पत्रकार संगठनों के सदस्यों ने बताया कि पत्रकार समाज की सजक प्रहरी हैं और पत्रकारों पर ही अत्याचार होगा तो वो लोग क्या करेंगे ग्यापन में का गया है कि भिंड जिले में टीवी न्यूस चैनल के एक पत्रकार को खनन माफिया और पुलिस की पोल खोलना इसकदर महंगा पड़ गया कि उसे अपनी जान से हाथ धोना पड़ा पत्रकार ने अवैत खनन के बारे में मोखे मंत्री से लेकर पुलिस अधीक्षक तक को भी पत्र भेजकर अगवत कराया था साथ ही अपनी जान की सुरक्षा की भी मांग की थी लेकिन मामले को गंभीता से नहीं लिया गया जिस कारण अवैत खनन करने वालों ने शड़ेंत रजकर सोची समझी चाल से उसकी ट्रक से को चलकर हत्या कर दी और एया के अचल्दा धाना छेत्र के नगरिया बंबा के पास साइकल से अपनी पत्नी के साथ घल ओटर युवक की अग्याद बदमाशों ने गोली मार कर हत्या कर दी आपको बता दे मामले में नया मोर तब आया जम रतक के परजनों ने युवक की हत्या के पीछे बड़े भाई बलवान सींग और उसके दो बेटों पर जमीनी विवाद के चलते गोली मार कर हत्या किया जाने का आरोप लगाया वहीं गटना के संबन में बताया जा रहा है कि आठ दिन पहले मोकेश्ट का आपने बड़े भाई बलवान सींग से जमीनी विवाद को लेकर जगड़ा हुआ था जिसकी सिकायत फपुन थानी में दर्ज भी कराई गई थी हालांकि सूचना मिलने के बाद पुलिस मौके पर पहुची और मामले की जाच में जुट गई है परुकाबाद में प्रेम प्रिसंग के चलते एक प्रेमी जोड़े ने अलग-अलग जगे फांसी लगा कर आत्म हत्या कर ली जहां योवक ने आम के पेड़ से लटक कर फांसी लगा ली तो वहीं गाउं की एक योवती ने भी फांसी लगा कर आत्म हत्या कर ली गटना के तीन गंटे बाद पहुंची पुलिस ने शब का पंचनामा भर कर पोश्ट माडम के लिए भेज दिया बताया जा रहा है कि काफी दिनों से दौनों के बीच प्रेम प्रिसंग का मामला चल रहा था